कधा लोक सीर्षक के अंतरगर आज मेरी हिंदी कहानी एंजल शाम को छे बजते ही आफिस से घरा कर हट बड़ाते हुए अटैची में कपड़े डालने बाले अमन की वोर मैंने आश्रे से देखा क्या बात है इतने बिजी मैं इतनी करीब हूँ फिर भी मेरी वोर देखा तक नहीं इतनी उपेक्षा मैं चिड़ गई हाई डियर नाराज हो क्या चुप क्यों हो कुछ नहीं रहे आफिस में एक जरूरी काम पड़ा आज ही मुझे दोरे पर जाना है अरजेंट परसन रात तक वापस आ जाओंगा मुझे बाहों में लेते हुए उसने कहा अच्छानक मुझे बहुत दुख हुआ मेरी भावनाओं को समझते हुए अमन ने कहा डोंट वरी स्वीटी तुम्हें छोड़ कर जाने के लिए मेरा भी मन नहीं मानता आज आओंगा ना जिल्दी काम वाली होगी तेरे साथ अकेले बाहर मत जाना तुम तो टहरी खुबसूरत और गोरी नजर लग जाएगी सावधान समय पर खाया करो एंजॉई हसते हुए चुमा देकर फोन में किसी को कुछ समझाते हुए वहां से निकल गया मैं भी गेट तक उन्हें विदा कर लोड़ाई मुझे अमन के बिना घर सुना सुना लग रहा था मुझे अमन की जिन्दगी में आये शायद दस महिने हुए हुए कितना प्यार करता है वो मुझ से उनके घर वालों को मेरे प्रती अच्छी राए नहीं थी इतना ही नहीं मेरे आने के दस दिनों के अंदर ही अमन का तबादला होना भी उनकी नाराज़गी को और कुछ बढ़ाया बगेर घर वालों की इच्छा के अपनी जिन्दगी में मेरा स्वागत करने वाले अमन से मैं बेहत प्यार करती हूँ वे मेरे प्राणपरी हैं वे मुझे अपने साथ कलकता ले आए घर में केवल हम दोरों ही रहते हैं सिवा आफिस समय के दिन भर वे मेरे साथ ही गुजारते हैं मेरे आने का शुगन अच्छा था इसलिए उन्हें पदोन्नती हुई थी इसलिए वे मुझे एंजेल कहकर बुलाते हैं कुछ खाने को मन नहीं कर रहा फिर भी कुछ खा तो लिया लेकिन देर तक नीद नहीं आई दूसरा दिन भी बहुत मुश्किल से बीता हर दिन हम दोनों सुबह टहलने जाते थे क्या करता होगा वह इस वक्त खोया खोया सा लग रहा था शाम को जब बहुत वूप महसूस हुई तो घर के सामने वाले पार्क में कुछ देर बैटने गई मैं और अमन कभी-कभी यहां आते रहते थे थोड़ी देर बच्चों के साथ खेली दिन धलने के कारण वे भी बाई बोलते हुए घर की रह पकड़े मेरा मन घर जाने का नहीं हुआ दूर तक टहलने की इच्छा हुई और चलते चलते कम्यूनिटी हाल तक पहुँच गए अंदर बच्चों का कारक्रम हो रहा था थोड़ी देर देखा तो पता नहीं कब मेरी आंख लग गई नींद में अमन दिखाई देने लगा और प्यार से गले लगाते हुए कह रहा था कि एंजल तेरी आंखें कितनी सुन्दर है लव यू फिर थोड़ी देर बाद गुसे से पूछ रहा था कि तुम क्यों अकेली बाहर आई चोग कर देखा तो काफी समय हो गया था काम वाली घबराती होई बिचारी को पता तक नहीं था कि मैं बाहर आ गई एदि अमन ने फोन किया होगा तो हे भगवान मुझे जल्दी घर जाना चाहिए सोचते ही लगभग दोड़ते हुए घर की ओर मुड़ी रास्ता समसान था शायद काफी समय हुआ होगा कोई मनशे नजर नहीं आ रहे थे अमावश्या होने के कारण शायद अंधकार और भे गहरा हो गया था पता नहीं क्यों डर लग रहा था अच्छानक टीवी पर रोज सुनाई देने वाली खबरें याद आई स्त्रियों पर बलादकार और अत्याचार समाचार पत्र पढ़ते हुए अमन की बातें समरन हो आई की आसकल समाज में महलाओं को बिलकल सेफ्टी नहीं रात को क्या दिन में भी औरतें अकेले बाहर पैर नहीं रखवा दे कितना बुरा हाल उन्होंने कई बार मुझे समझाया था कि बाहर अकेले मत जो क्या मैंने सुना आप कैसे घर पहुंचना है ये क्या इतनी दूर चलने पर भी घर क्यों नहीं आ रहा मैंने दिल ठाम कर कंख्यों से देखा चार परच्छाईयां आज मेरा काम तमाम हो गया निरभया की याद आई अमन अमन तेरी बातों को मैंने अनसुना कर दिया मुझे माफ कर दो तुमने मुझे कितना प्यार दिया पता नहीं तुम्हारे आने तक मैं इस दुन्या में रहूंगी भी या नहीं अपनी चाल बढ़ा कर उसे दौड में बदल दिया पीछे की परचाएं बहुत करीब आ गई थी बहुत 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 करीब अब मुझे में ताकत नहीं मेरा काम खतम सर चक्राने लगा आँखे बंध होगी और मैं धेर होगी आँख खुलने पर मुझे घेरे हुए चार शकलों में से एक मेरे निकटा कर कहने रगा कि डूंट वरी डरो माद तुम्हारा घर कहां बताओ तो सही हम सावधानी से तुम्हें घर पहुंच आएंगे ये बाते सुनकर जब मैंने हैरानी से उनकी वर देखा तो शायद उन्हें कुछ समझ में आ गया देखो बेटी हम तेरी मदद करने आए हैं तुम्हारे साथ अक्याचार नहीं करेंगे और तुम्हारा शील भंग भी नहीं करें क्योंकि हम मनशे थोड़े ही हैं हम तो ठहरे कुटे विश्वास पातरता के साथ हमारी एक नीती भी तो होती है कहते हुए घर तक छोड़ कर चले गए बेजबान होते हुए भी इन मनशों से तुम प्रानी ही बहतर हो अमन के मुझसे अक्सर निकलने वाली बातें याद आई मेरी जाती के संसकार ने मुझे मुझे मुझध कर दिया हे भगवान हमारे कुटों को हमेशा ऐसे ही गुध्यमान बन कर इतने ही अच्छे से रहने दो प्राधना करते हुए जैसे ही अंदर कदम रखने लगी तो ए एंजल कहां गई थी बिना बताए आजा जल दिखा न खाया काम पारी ने प्यार से जड़क दिया मेश पर के फोटोग्राफ में मुझे सीने से लगा कर मुस्कराते हुए अमन को देखकर मैंने प्यार से पूँच हिलाई सुना है ना मेरी कहानी एंजल अगर आपको अच्छी लगी तो शेर करें और लाइक करें पहले बाद में शेर करो